शब्द से निशब्द तक Anant Sri के साथ।
एक अन्य मित्र ने पूछा है, आपने एक बार कहा था कि यदि जीवन में दुख नहीं चाहिए तो सुख की आकांक्षा छोड़ दें, लेकिन सुख के बिना जीवन की कल्पना करना भी तो कठिन है, कृपया मार्गदर्शन करें। जो सुख चाहता है उसके जीवन में तो दुख आना ही है। सुख की आकांक्षा में ही दुख के बीज छिपे हुए होते हैं। तुम दुख से तो बचना चाहते हो और सुख को चुनना चाहते हो, यही सारी उलझन है। जीवन इस द्वैत पर ही चल रहा है, एक किनारा सुख का और दूसरा दुख का। फिर तीसरी अवस्था है Adwait की, ट्रांसेंडेंटल। तब तुम दोनों किनारों को छोड़कर ऊपर उठ जाते हो। तो जिसे दुख नहीं चाहिए उसे निश्चित रूप से सुख की किसी भी इच्छा का परित्याग कर देना चाहिए। लेकिन तुम चाहोगे कि सुख सुख तो बचा लें और दुख दुख को बीन कर बाहर कर दें। तुम्हारी सारी प्रार्थनाएं, तुम्हारे सारे ग्रंथ, तुम्हारे शास्त्र, तुम्हारे पूजा विधान सब इन्हीं बातों से भरे पड़े। कई बड़ी प्रचलित कथाएं हैं, मैंने तो सुनी नहीं कभी, कोई इधर उधर से कान में मेरे पड़ जाती हैं कभी, उसमें भी यही चुनाव है कि ऐसा ऐसा करोगे तो सुखी रहोगे और ऐसा ऐसा नहीं करोगे तो दुखी होगे। और उन्होंने ऐसा ऐसा किया तो सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करने लगे। लेकिन ऐसा आज तक कभी हुआ नहीं। जिस व्यक्ति ने भी सुख की तलाश की है वो दुख में तो पड़ा ही है। ये द्वैत समझने जैसा है। इस द्वैत में बड़ी उलझन है, इस ड्युअलिटी में बहुत कॉम्प्लेक्सिटी है और जीवन इसी बात से बहुत ज़्यादा उलझ गया है। जैसे अगर मैं तुमसे कहूँ इसी बात का एक दूसरा ढंग, अगर तुम्हें जीवन में, संसार में असाधु नहीं चाहिए तो अपने साधुओं से मुक्त हो जाओ। अगर संसार में कोई हीनात्मा नहीं चाहिए तो हमें कोई महात्मा भी नहीं चाहिए। अगर महात्मा रहेंगे तो हीनात्मा भी रहेंगे, अगर साधु रहेंगे तो असाधु भी रहेंगे। दोनों एक ही चीज के दो सिरे हैं, दो ध्रुव हैं, दोनों एक साथ आते हैं और एक साथ जाते हैं।
सारा झगड़ा यही है कि हम एक ध्रुव को तो बचाना चाहते हैं और दूसरे ध्रुव को पकड़ना चाहते हैं। साधु लोगों को देखो कि वो कितनी कोशिश में लगे हैं, कितने जोर शोर से अभियान चला रखा है, कितनी निंदा में लगे हैं कि असाधुओं को बिल्कुल सुधार देंगे, उनको समाप्त कर देंगे और संसार को ऐसा सतयुग बना देंगे जब कहीं कोई असाधु ही नहीं रहेगा। तो ये भूल जाते हैं कि वो भी नहीं रहेंगे, फिर उनकी जरूरत क्या रहेगी। अब एक दूसरी बात भी मैं कहूँगा, वो भी थोड़ी खतरनाक है कि बीमार और चिकित्सकों का भी रिश्ता है। जितने चिकित्सक बढ़ेंगे उतने बीमार भी बढ़ेंगे, और चिकित्सक कभी नहीं चाहेंगे कि बीमार ना हो, तो क्या करेंगे वो? दवा बनाने वाले क्या करेंगे? तो कहीं ना कहीं से उनके अंदर एक छुपी हुई आकांक्षा भी है कि लोग बीमार बने रहें, तो उनके चिकित्सक रहने का कुछ औचित्य भी होगा। अगर कोई जीवन में उलझा ना हो, पाप में ना हो, चिंताओं में ना हो, तो महात्मा लोग किसको प्रवचन देंगे? चाहिए कोई ना कोई। यही सारी अड़चन है, और ऐसा कभी होगा नहीं। ऐसा कभी नहीं होगा कि एक ही रंग रह जाएगा और दूसरा रंग विदा हो जाएगा। रहेंगे तो दोनों रंग, उसी पर खड़ी है ये दुनिया। और तुम्हारे पास एक विकल्प है, वही ट्रू Spirituality है, शुद्ध अध्यात्म है, जब तुम इन दोनों से ऊपर एक तीसरे बिंदु पर पहुंच जाओ। भारत में तुमने देखा होगा तंत्र विज्ञान में या बहुत सारे जगहों पर एक ट्रायंगल बनाते हैं, कई जगह पूजा में भी उसका उपयोग करते हैं। इस त्रिकोण का इतना ही अर्थ है कि दो ध्रुव जो हैं वो समानांतर है, हॉरिजॉन्टल है, और एक तीसरा ध्रुव जो आता है वो वर्टिकल है, वो ध्रुवगामी है, ऊपर ले जाता है। तो सुख और दुख, साधु असाधु या जितनी भी ऐसी व्यवस्थाएं हैं वो समानांतर ध्रुव हैं, हॉरिजॉन्टल हैं, वो वैसे ही रहती हैं। लेकिन इनके बीच एक तीसरी संभावना भी होती है जो ठीक इनके ऊपर, जहां पर तुम ना सुख की आकांक्षा रख रहे हो ना तुम दुख की आकांक्षा रख रहे हो, या कहें कि तुम सुख और दुख दोनों को एक साथ स्वीकार करके चल रहे हो, तुम्हें कोई परेशानी नहीं। तुमने मान लिया है कि ये तो ढंग है जीवन का, अगर सुबह सुखी हैं तो शाम दुखी होने के लिए तैयार रहें, और अच्छा भी है, रोचक भी है। अगर शाम को दुख आता है तो सुबह का सुख अच्छा मालूम पड़ता है, थोड़ा रंगीन लगता है। तो दुख और सुख एक साथ गुथे हुए चलते हैं। गाना तो गा लेना आसान है, but you don't want that thing.
तुम उसे चुनना नहीं चाहते। सुनने में अच्छा लगता है, सुनने में तो अब किसी के यहाँ कुछ दुर्घटना हो जाए, कुछ आ, किसी की मृत्यु हो जाए, तो तरह तरह के इस तरह के भजन वगैरह लोग निकाल कर लाते हैं जिसमें कि ये भी है, ये भी है, ये भी परमात्मा से आता है, वो भी आता है, सब तुम्हारे। जब लेने पर आए तो मुसीबत आ जाती है, तब कोई नहीं लेना चाहता। गाना गाने में अच्छा लगता है, भजन गाने में बड़ा अच्छा लगता है, और जो जो लोग भजन गा रहे होते हैं वो तो उसको कभी अप्लाई नहीं करते जीवन में, ये तय समझो। इसलिए भजन गाने वालों से मुझे थोड़ी उलझन होती है, कवियों से भी थोड़ी उलझन होती है, क्योंकि कवि और शायर और ये भजन गाने वाले ये लोग बिल्कुल अयथार्थ जीवन जीते हैं, अनरियलिस्टिक और पूरी तरह से नॉन रिलायबल। इन पे कोई भरोसा नहीं कर सकते। वो अभी गीत कुछ और गा रहे होंगे, फिर तुरंत ही कुछ और जीवन जी रहे होंगे। जीवन जीना एक बिल्कुल अलग अंतर्दृष्टि है, एक समझ है, गहरा साहस है। और साहस बस इतना ही कि तुम उसे स्वीकार कर लो। अब जैसे एक उलझन ये चलती है कि पॉजिटिव थिंकिंग, तो मैं हमेशा कहता हूं कि अगर तुम बहुत पॉजिटिव थिंकिंग करोगे तो नेगेटिव थिंकिंग का क्या होगा? तो थोड़ा सा नेगेटिव थिंकिंग भी करो, बैलेंस रखो। मनोवैज्ञानिक सहमत होंगे मुझसे कि अगर बैलेंस बना के चलेंगे तो कोई उलझन नहीं होगी। अगर साठ परसेंट पॉजिटिव थिंकिंग करें तो चालीस परसेंट निगेटिव कर लें, तो पॉजिटिव का थोड़ा कलर बना रहेगा, उसका जो स्ट्रेंथ का पार्ट है वो बना रहेगा, नहीं तो वो कहाँ जाएगा। लेकिन फिर क्या है, तुम्हारी पॉजिटिव और नेगेटिव के अलावा एक तीसरा विकल्प खुलता है, realistic thinking, that which is, जो है। एक छोटी सा छोटी सी बात, छोटा सा सेंटेंस जे कृष्णमूर्ति जी अपने जीवन भर उपयोग करते रहे कि know that which is, simply know that which is, जानो उसे जो है। क्या जो है? जो है सामने, जो जीवन का पूरा स्ट्रक्चर है, the totality, वो जो पूरा गेस्टाल्ट है, उसे जानना है, उसमें चुनाव नहीं करना है। इसीलिए उसमें आता है अचुनाव, चॉइसलेसनेस। जीवन जैसा आ रहा है उसको आने दो, समस्या क्या है? तुम बहुत सुख और दुख के चुनाव में पड़ जाओगे तब तुम्हें यह भी लगेगा कि दिन चाहिए, रात नहीं चाहिए। रात के बिना दिन नजर भी कहाँ आएगा? रात है तो दिन नजर आता है।
दोनों से जीवन बनता है। अब जीवन की जो विसंगतियां पैदा हुई हैं वो इसी प्रकार के चिंतन से पैदा हुई हैं, जहां हमने एक ध्रुव का चुनाव किया है और दूसरे ध्रुव की ध्रुव की उपेक्षा करी है, लेकिन वो उनसे ही बढ़ रहे हैं। तुम कभी सोच नहीं सकते, लेकिन वो तुम्हारे चुनाव के कारण ही तुम्हारे जीवन में बढ़ते चले आ रहे हैं दूसरे किस्म के रंग। खलील जिब्रान ने बहुत छोटी सी और बड़ी सुंदर सी कथा लिखी है, मैंने कई बार इसकी चर्चा की है। शैतान। कहते हैं कि एक बार एक पुरोहित रास्ते से जा रहा था, तो किसी के कराहने की आवाज़ आई, तो उसने सोचा कि बचाना चाहिए, अच्छे व्यक्ति का लक्षण है किसी की मदद करनी चाहिए। ये पुरोहित ही सोचता है कि मदद करनी चाहिए, और ये समझाता भी वही व्यक्ति है जिसके अंदर कुछ गड़बड़ होती है, नहीं तो मदद तो घटती है, it just happens. अगर तुम्हें सोचना पड़े कि इससे पुण्य मिलेगा, इससे तुम्हें स्वर्ग मिलेगा, इससे तुम्हारे कर्म अच्छे होंगे, तुम्हें करना चाहिए, तो गड़बड़ हो गई। तो पुरोहित गया, देखा एक कुएं के अंदर से आवाज आ रही है, उसने कुएं में झांका, झांका तो हैरान रह गया। उसने देखा कि कुएं में शैतान पड़ा, लहूलुहान, मरणासन्न। उसके चर्च में जो शैतान की तस्वीर लगी थी बिल्कुल वही था। उसने कहा कि तुम तो शैतान जान पड़ते हो। उसने कहा जी मैं वही हूँ। उसने कहा आप मुझे बचाएं, निकालें कुएं से कृपा करके। उसने कहा तुमको और मैं निकालूं, तुमको तो नष्ट हो जाना चाहिए, तुम्हें मर जाना है। रोज तो हम लोग यही प्रार्थना करते हैं कि शैतान को नष्ट करना है। तो शैतान ने थोड़ी देर कराहना बंद किया और हंसने लगा। उसने कहा कि थोड़ी देर सोच लो, अगर मैं नहीं रहूंगा तो तुम क्या करोगे, फिर तुम्हारी मर्जी, तुम मुझे बचाओ ना बचाओ। पुरोहित ने कहा सब बेकार की बातें, मैं तुम्हें नहीं बचाऊंगा, और वो आगे चला गया। कुछ कदम ही आगे गया तो सोचा उसने, उसने कहा कि बात तो ठीक कहता है, अगर ये नहीं रहा तो चर्च में तो हम लोग बिल्कुल बेरोजगार हो जाएंगे, प्रार्थना क्या करेंगे, किसको मिटाने की कवायद करेंगे। तो उसने कहा कि ठीक है, चलो तुमको लेके चलता हूँ। पुरोहित ने उसको निकाला और अपने कंधे पर बिठाला बड़े प्यार से, लेके चला उसको कि मलहम पट्टी कराते हैं। और कथा कहती है कि उसके बाद शैतान पुरोहित के कंधे पर ही बैठा, उतरा ही नहीं। पुरोहित को भी साथ इतना समझ में आ गया, उतारने की उसने कोशिश भी नहीं की, उसने भी उतरने की कोशिश नहीं की। तो ऐसे ही जीवन है, पुरोहित के कंधे पर ही शैतान बैठा है, तो कोई चाहेगा ही नहीं पुरोहित कि ये सब बंद हो जाए, नहीं तो वो क्या करेंगे, उनके पास करने को कुछ रह नहीं जाएगा। जीवन ऐसी ही ड्यूअल कॉम्प्लेक्सिटी से भरा हुआ है, तुम्हारी दृष्टि उधर जाती नहीं और उसी पर जीवन में सारा संताप फैला हुआ है। सारी जो पीड़ा की स्थितियां हैं वो इसी नासमझी से फैली हुई हैं। लेकिन तुम्हारे पास में तीसरा विकल्प भी है। तीसरा विकल्प यही है कि तुम इन दोनों चीजों के पार देखो। जिनको तुम सुख और दुख जैसी स्थितियां समझते हो वो ट्रांजिएंट फेजेस हैं, वो आएंगे और जाएंगे। तुम उनके दृष्टा हो सकते हो, तुम उनके साक्षी हो सकते हो, तुम उनमें कोई चुनाव नहीं करते। जब जो आता है उसके साथ तुम वैसा ही व्यवहार करते हो जो उस समय उस परिस्थिति के अनुकूल होता है, न कम न ज्यादा। किसी बात में कितना सुख लेना चाहिए और किस बात में कितना दुख मनाना चाहिए, ये सबके अपने अपने ढंग हैं। लेकिन वो परिस्थिति तो बिल्कुल न्यूट्रल, वो बिल्कुल न्यूट्रल है। जिसको तुम सुख और दुख की तरह देख रहे थे वो बिल्कुल न्यूट्रल है। तुमने एक नई अच्छी कार खरीदी, बहुत सुख महसूस हो रहा है। तुम्हारी कार कोई चुरा ले गया, बहुत दुख महसूस हो रहा है। परिस्थिति न्यूट्रल है। इस परिस्थिति को तुम जैसी है वैसे ही स्वीकार कर सकते हो, ना इसमें कोई बहुत उत्तेजित होने की जरूरत है, ना इसमें बहुत विचलित होने की जरूरत है। फिर करें क्या? एक और अड़चन, तो एक प्रश्न तुम्हारा अगला उठेगा, तो क्या हम प्रसन्न होना बंद कर दें? कुछ अच्छी चीज लें, अच्छा काम हो तो प्रसन्न भी ना हो? मैं ये नहीं कह रहा, खूब प्रसन्न हो, उत्सव मनाएं, जलसा करें, लेकिन अंदर जाने कि ये ट्रांजिएंट है, ये बह जाना है, ये रुकना नहीं, ये ठहरना नहीं है। दूसरी परिस्थिति भी आएगी, तो दूसरी परिस्थिति जब आ जाए तो उसके साथ तुम जो व्यवहार कर सकते हो, जो तुम्हारा विवेक कहे उसको करना। मैं तुमसे कोई बंधा बनाया फार्मूला नहीं कहता तुम ऐसा करना, तुम शांत हो जाना, तुम स्थिर हो जाना, तुम सेंटर्ड हो जाना, तुम तुम कुछ कर भी ना पाओगे। तुम किसी परिस्थिति में वही कर पाओगे जो तुम्हारी टोटल अंडरस्टैंडिंग का एक्यूमुलेटेड पार्ट होगा। तो तुम इतना ही कर सकते हो मीन वाइल की अपनी अंडरस्टैंडिंग को रेज कर सकते हो। Meanwhile only you can raise your consciousness, you can raise your understanding, उसको बढ़ा सकते हो, उसको और व्यापक बना सकते हो। तब जब वक्त आएगा तो वही कंसंट्रेट होके, इकट्ठी होके अपना काम करेगी। कोई बात काम नहीं आती। जीवन बिल्कुल व्यावहारिक है, सारा ज्ञान ध्यान लोगों का बह जाता है। जब सामने परिस्थिति होती है तो कोई ज्ञान ध्यान तुम्हारा काम नहीं आता अगर तुम्हारे जीवन का वो हिस्सा नहीं बना है। अगर वो तुम्हारे जीवन का हिस्सा बन गया है तुम उस हिसाब से व्यवहार करोगे। तो मैं इतना ही कहता हूँ, जो परिस्थिति हो उस समय तुम्हें जो उचित और अनुकूल जान पड़ता हो तुम वो कर लेना, लेकिन ये जानना कि ये ज़्यादा देर ठहरेगा नहीं, ये भी बदल जाएगा। ये सुबह शाम में बदलेगी, शाम सुबह में बदलेगी, ये सब बदलता हुआ ढंग है। भगवान बुद्ध ने इसीलिए अपने देशनाओं के केंद्र में प्रतीक चुना था चक्र का। वो संसार का प्रतीक था कि ऐसे ही वो घूमता रहता है, ऊपर नीचे नीचे ऊपर। और इस बदलाव से जो अलग हट गया है, इसका जो विटनेस हो गया है, साक्षी हो गया है, वही जीवन को वास्तविक रूप में जी रहा है। जो इस बदलाव में शामिल है वो परेशान है, उसको लगता है ऐसा क्यों हो गया, ये अपेक्षित नहीं था और ऐसा हो गया। जो व्यक्ति प्रसिद्ध होना चाहता है उसको अप्रसिद्धि स्वीकार कर लेनी पड़ेगी। जो व्यक्ति प्रशंसा चाहता है उसको गालियां स्वीकार कर लेनी पड़ेंगी। अब तुम चाहो कि सारे लोग तुम्हारी प्रशंसा करें और कोई तुम्हारी आलोचना न करे, तो तुम्हारी नादानी ही कही जाएगी, तुम्हारी नासमझी होगी। कहने का तात्पर्य तुम प्रशंसा का आनंद लो, लेकिन तुम आलोचना का भी आनंद लो, उसका उसको भी एंजॉय करो, क्योंकि वो उसी का पार्ट है। अगर तुम्हारी पचास लोग प्रशंसा करते हैं तो तुम यकीन मानो पचास लोग तुम्हारी आलोचना भी करते हैं। बैलेंस बना रहता है, संतुलन कभी बिगड़ता नहीं। तुम केवल गलतफहमी में हो सकते हो कि नहीं ऐसा नहीं होगा, लेकिन ऐसा होता है हमेशा। जीवन संतुलन पर चलता है।
ऊंचाई पर जाने वाले को नीचे जाना पड़ता है। शिखर अगर ऊपर उठता है तो खाई बनती ही बनती है। नीत्शे कहता था कि जिन पेड़ों को आसमान की ऊंचाई छूनी हो उन्हें अपनी जड़ों को पाताल की गहराई में भेजना पड़ता है, अंधेरे में। तुम सोचो कि जड़ें तो अंधेरे गहराई में नहीं जाएं और शाखाएं आसमान छू लें, तो ये असंभव कल्पना है। जीवन तो इस ढंग से ही आगे जा रहा है, तो तुमको एक चुनाव करने का कोई भी विकल्प नहीं है। तुम्हें या तो दोनों चुनने पड़ेंगे या तुम्हें दोनों छोड़ने पड़ेंगे। इसीलिए अपने महात्माओं से भी प्रेम करो और हीनात्माओं से भी प्रेम करो। इसीलिए महात्मा शब्द से मुझे बड़ी अड़चन है, उस शब्द को प्रयोग करना मैं नहीं चाहता, क्योंकि जैसे ही तुम किसी के लिए शब्द उपयोग करते हो दूसरा शब्द पहले ही तैयार, वो तैयार हो गया, उससे कैसे बचा जा सकेगा। जीवन में तुम जैसे ही एक कोई स्थिति निर्मित करते हो, ठीक उससे विपरीत स्थिति तुरंत ही निर्मित हो जाती है। अब तो वैज्ञानिक भी इस पर सारा काम कर रहे हैं। वो कहते हैं कि अगर मैटर है तो there must be some anti matter. भराव है कहीं तो शून्यता भी होगी, शून्यता है तो भराव भी होगा। पैरेलल उसके विपरीत तुरंत पैदा हो जाएगा। जो लोग राम रावण की कथाओं में बड़ा रस लेते हैं और सोचते हैं कि रावण नहीं होना चाहिए, तो सोचो फिर राम की कथा में क्या रहेगा, आगे बढ़ेगी जरा भी। तो रा, रावण भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, उतना ही महत्वपूर्ण जितना राम। वो कैरेक्टर दोनों ही उतने ही अच्छे हैं, तुमको दोनों को संभालना पड़ेगा। ये नहीं कि तुम सोचो एक को तो विदा कर देते हैं। आज हम ऐसी किताब लिखते हैं जिसमें रावण का कैरेक्टर हटा देते हैं, वो अच्छा नहीं है, तो फिर राम का क्या करिएगा, कोई जरूरत न रह जाएगी। जीवन ऐसा ही है, इसलिए इसमें बहुत परेशान होने के बाद तीसरी पॉसिबिलिटी हमेशा अवेलेबल है, उपलब्ध है, उस पर ही जाएं। तीसरी संभावना हमेशा खुली हुई है, ठीक है।
यही है। और ऐसे ही लोगों ने देखिए कुछ बहुत सुंदर किया भी है। जिन्होंने जीवन में बहुत विभीषिकाएं झेली हैं उन्होंने ही कुछ बहुत सुंदर सृजनात्मक भी किया है। जो लोग केवल अच्छा अच्छा जीवन जी रहे होते हैं कभी कुछ अच्छा करते भी नहीं। बिल्कुल जो जिसको कहते हैं ना बेड ऑफ रोजेज उनको मिल गया है और उसी पे चल रहे हैं, तो जीवन में कभी कुछ बहुत अच्छा नहीं करते वो लोग, कर भी नहीं पाते। चुनौतियां ही जो हैं, जो विपरीत स्थितियां ही हैं, वही जीवन में कुछ मूल्यवान डालती हैं। उस मूल्य को विपरीत स्थितियां ही निर्मित करती हैं। तो जो सुख में रस मालूम पड़ता है वो दुख की वजह से ही है। कोई व्यक्ति अगर कभी दुखी नहीं हुआ हो तो वो सुख सुखी होने का मजा भी नहीं जानेगा। इसीलिए तो भारत में लोग जो खाने पीने के बड़े शौकीन होते हैं वो उपवास करते हैं। इसलिए नहीं करते कोई उनको तपस्या करनी है या उनको कोई साधना करनी है, उनको रस है खाने में तो एक दिन ना खा के देखते हैं, फिर जब व्रत तोड़ते हैं तो बड़ा अच्छा अच्छा खाना बनाते हैं और फिर खाने में बहुत मजा आता है। कहना किसी को कोई दूसरा प्रश्न नहीं।
Is a deeper understanding.
What is deeper understanding? देखिए, डीपर अंडरस्टैंडिंग जिसको कहते हैं वो बहुत सिंपल है। उसको अगर हम कहें deeper understanding going beyond understanding, that is not some understanding. ऐसा नहीं कि वो कोई ऐसी समझ है कि सब समझ में आ गया, उस समझ के पार चले जाने की अवस्था है, उसी को हम डीपर अंडरस्टैंडिंग कहते हैं। शब्दों की सीमा है, शब्द जब भी हम उपयोग करेंगे तो उसमें सीमाएं बनी रहेंगी, तो उसमें कुछ एडजेक्टिव लगाना पड़ेगा, डीपर अंडरस्टैंडिंग, अल्टीमेट अंडरस्टैंडिंग। अब अल्टीमेट अंडरस्टैंडिंग हमारे एक बहुत ही प्यारे सदगुरु अभी हुए इस कंटेम्प्रेरी टाइम में, रमेश बालशेखर, उनकी एक पुस्तक भी आई थी अल्टीमेट अंडरस्टैंडिंग, और वो बड़ा सरल ढंग था उनका चीज़ों को कहने का, और उन्होंने उसमें जो एक वाक्य उपयोग किया शुरुआत थी करते हुए, ultimate understanding is that there is nothing to understand. कुछ समझने जैसा है नहीं, लेकिन ये सब समझने के बाद समझ को गिराने पर आता है। ये नहीं कि बिना समझे हुए ही कह दें कि ठीक है, जब कुछ समझना ही नहीं तो हम कोशिश ही नहीं करते। समझ लिया, समझ समझ के समझ समझ के बहुत कोशिश कर ली और फिर भी कुछ समझ में नहीं आया तो हमने छोड़ दिया। ये प्रयास के बाद। इसीलिए समर्पण के जो बात है, इसको मैं हमेशा कहता हूँ कि संकल्प के शिखर से समर्पण की गंगा निकलती। ऐसे नहीं पहले कि बैठे बैठाए समर्पण हो गया। समर्पण को लोगों को लगता है बड़ा ही इजी वे है, बड़ा ही सरल रास्ता है, उठे और समर्पण कर दिया। मेरे पास तो अक्सर लोग आते हैं, दस बीस बार समर्पण कर देते हैं, फिर अपना वापस भी ले जाते हैं।
अगर नहीं रास आया तो वापस ले जाते हैं।
शास्त्रों में जिसको उन्मन करके आता है, उन्मन।
That is kind of detachment. You can say state of no mind.
आपके पास आने के लिए के लिए क्या कुछ पात्रता होनी चाहिए? जैसे मैं यहाँ Meditation करता हूँ तो नींद आ जाती है कभी कभी, तब आपकी बातें तो समझ नहीं आती ज़्यादातर, दिमाग इधर उधर चला जाता है, तो मुझे लगता है कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है मुझे।
आने भी नहीं चाहिए। <laughs> तो it is your choice. What can I say? तुम्हें आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, it is simply your choice. तो हाँ, तो that is also your choice, वो भी तुम्हारा ही चुनाव है।
अच्छा लगता है यहाँ पे।
तो पॉइंट ये है कि देखिए, लोगों को यहाँ बुलाने का कोई बड़ा आयोजन नहीं किया जाता और हमारे यहाँ आना आसान भी नहीं होता। अक्सर देखिए लोग पहली बार नहीं आ पाते हैं, आना चाहते हैं और कुछ न कुछ ऐसा होता है कि वो नहीं आ पाते, मुश्किल पड़ जाती है, क्योंकि बहुत सारे कॉस्मिक चैलेंजेस हैं। और पात्रता की जहाँ तक बात रही तो इस पर मैं कोई ध्यान भी नहीं देता। संसार में आने के लिए कोई पात्रता नहीं थी और अस्तित्व ने तुम्हें भेज दिया, तो मैं क्यों उसमें पात्रता ढूंढूं? मैं कोई पात्रता ढूंढने की कोशिश नहीं करता। तुम हो, इतना काफ़ी है, और फिर तो अस्तित्व ही तुम्हारा ख्याल करेगा। पात्रता की कोई ज़रूरत नहीं, हर व्यक्ति पात्र। अब वही बात फिर यहाँ आ जाएगी जब तुम्हारे बाबा लोग कहते हैं सुपात्र, तो तुरंत ही कुपात्र पैदा हो जाता है। सुपात्र की बात उठी नहीं तो कुपात्र पैदा हो गया, और अगर हम पात्र की बात ही उठा दें तो सारे लोग पात्र हैं, कोई अड़चन ही नहीं है, बंधन ही नहीं है।
नहीं, हम ऐसे ही काफी दूर बैठे हैं ना, तो आपको अलग अलग रूप में देखते हैं। जैसे आज एक अलग रूप है, थोड़ा रेवोल्यूशन सा, जैसे हम लोग अलग अलग भगवान की पूजा करते हैं, एक का रूप दूसरा होता है, कभी हनुमान जी बन जाते हैं तो कभी क्या कहते हैं राम जी बन जाते हैं, कभी कृष्ण जी, तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट सा रूप देखने को मिलता है।
हम्म।
तो ये ये रूप कैसे है?
<laughs>
बस समझ में तो आता है।
हम्म?
एक ऑब्जर्वेशन था, क्वेश्चन नहीं, दूर बैठे देख रहा था। और दूसरा एक ऑब्जर्वेशन से लग रहा था कि हर आदमी बैठा हुआ सबका कोई ना कोई प्राइस टैग है, कोई इतनी तनख्वाह पाता, कोई इतनी इनकम करता, किसी की पेंशन इतनी है, कोई ये काम करता है, और आपका कोई प्राइस टैग नहीं दिख रहा था।
हाँ, इसीलिए प्राइसलेस है।
जहाँ टैग होगा वहाँ लिमिट हो जाएगी और जहाँ कोई टैग नहीं होगा प्राइसलेस हो जाएगा। तो व्यक्ति के अंदर तो सारी संभावनाएं हैं, और जो गुरु के अंदर कोई देखता है वो अपने को ही देखता है। ऐसा नहीं है कि ये गुरु का स्वरूप है, यही तुम्हारा भी स्वरूप है। वो तो बस केवल है और उसके अंदर से जो झलकता है वो अपनी ही चीज झलकती है।
एक आज के Meditation में हैपनिंग हुई कि टोटल वेटलेसनेस, जो लिफ्ट में जैसे लोग कहते हैं वेटलेसनेस आती है, उस तरह की फीलिंग क्या कहते हैं बहुत हुई, मतलब वेट ही नहीं लगा कि बॉडी है कि नहीं।
हम्म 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 अच्छा है, मैंने यही बात बोली थी कि अगर अलाइवनेस पे फोकस करते हैं तो विदेह का भाव होता है, विदेह का भाव या बॉडीलेसनेस का भाव ये होता है। ये ध्यान बड़ा ही सरल है और ये ऐसा सरल ध्यान है जिसको हमेशा लोगों से छुपाए रखा गया, इसकी चर्चा नहीं की जाती और तरह तरह की कठिन कठिन विधियां बताई जाएंगी और इसमें व्यक्ति को लगता है कुछ करना ही क्या है, लेकिन अपने जीवन को महसूस करना, अपनी अलाइवनेस को, वो तुमको शरीर के पार ले जाती है, क्योंकि वो जो अलाइवनेस है वो शरीर के पार की है, वो मटेरियल नहीं है, वो कॉन्शियसनेस है, वो इस मैटर के थ्रू रिफ्लेक्ट हो रही है। तो जैसे ही हम उसे महसूस करते हैं हम उस ट्रांसेंडेंटल पार्ट में चले जाते हैं, बॉडीलेसनेस में चले जाते हैं। तो कुछ लोगों को रियलिटी में बॉडीलेसनेस का एहसास हो सकता है, हल्केपन का एहसास हो सकता है, कभी कभी उनको हवा में उठने का एहसास भी हो सकता है, जैसे कि वो ऊपर उठ गए, लेविटेशन का। लेविटेशन में ऐसा नहीं कि शरीर उठ जाता है, लेकिन एहसास होता है। शरीर तो जहाँ है वहीं रहेगा, शरीर के उठने की जरूरत भी नहीं। कुछ लोग इस मूर्खता में लगे रहते हैं कि लेविटेशन में शरीर ऊपर उठा लेंगे। एक आध पहले के गुरु लोगों ने लेविटेशन की अवधारणा दी थी, कॉन्सेप्ट, और निरंतर विवाद में घिरे रहे कि हवा में उठकर दिखाना है तो मोटे मोटे गद्दों पर उछला जाए, इसे हवा में उठने का एहसास, उस नादानी का कोई उपयोग नहीं। लेविटेशन एक स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस, बॉडीलेसनेस, विदेह अवस्था। विदेह अवस्था का अर्थ है कि आप चल रहे हैं लेकिन चलने का कोई भाव नहीं, कोई एहसास नहीं, तो आप बिल्कुल हल्के हवा में तैरते हुए जा रहे हैं, आपका वजन भी जमीन पर नहीं पड़ रहा। कभी कभी ऐसा एहसास होता है और ये बड़ी ही रहस्यमय चीज़ है। जब किसी व्यक्ति के अंदर कोई भी ऐसी भावदशा होती है जो कॉन्शियसनेस से उसको दूर ले जा रही है, क्रोध आ जाए उसके अंदर, उसके अंदर बहुत ज़्यादा अहंकार आ गया हो, तो ऐसा लगता है जैसे धरती पर बहुत वजन के साथ वो चल रहा है, बहुत वजन पड़ रहा है चलने में उसके। और अगर कोई व्यक्ति इनसे अलग हट जाए तो उसको लगेगा मैं चल तो रहा हूँ लेकिन कोई वजन ही नहीं पड़ रहा धरती पे, बिल्कुल हवा में तैरता हो। तो यही है बॉडीलेसनेस।
और कोई बात? कह रहा था सारी बातें समझ में नहीं आती, तो मैं ये सबको बता देना चाहता हूँ, मैं चाहता भी नहीं कि मेरी सारी बातें समझ में आए, और मैं इसलिए बोलता भी नहीं हूँ। ट्वेंटी एट्टी का रेशियो बना के चल रहा हूँ। कभी कभी तुम्हें एट्टी परसेंट समझ में आ जाएगा, ट्वेंटी नहीं आएगा, ज़्यादातर तो ट्वेंटी आएगा, एट्टी नहीं आएगा। और वही तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, वही अल्टीमेट अंडरस्टैंडिंग है कि जब पूरा समझ में नहीं आता है, जब पूरा समझ में आ जाता है तो व्यक्ति बहुत इग्नोरेंट हो जाता है।